Hello students, welcome to in my channel Smart Study. Students, आज हम Directorate of education की तरफ से दी जाने वाली क्रियाकलाप नंबर 38 करेंगे, जो कि class3to5th के लिए है। स्टूडेंट, ये worksheet 18 अगस्त 2020 की है। यहाँ पे बेटा आप अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पे क्लास और सेक्शन लिखेंगे और यहाँ पे बच्चे आप अपने टीचर का नाम लिखेंगे। तो आज की worksheet शुरू करने से पहले बेटा प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet में क्या है। कदम से कदम मिलाओ। आज नजमा की मम्मी राशन लेने बाजार जा रही थी। नजमा ने उनसे कहा कि वे मास्क पहनकर ही बाहर जाएं। आप लोगों को पता है ना कोरोना का चल रहा है टाइम, इसलिए सबको मास्क पहनकर ही बाहर जाना है। अम्मी ने मुस्कुराकर उसे अपने हाथ से बना मास्क दिखाया और पहन लिया। नजमा ने उनसे कहा कि जब आप लाइन में खड़ी हो तो एक दूसरे से दूरी बनाकर रखें। आपको ध्यान रखना है, जब भी अगर आप लाइन में खड़े हो तो एक दूसरे से दूरी बनाकर रखनी है। अम्मी ने कहा कितनी दूरी? नजमा ने अपनी अम्मी को एक जगह खड़ा कर दिया और दूस-, अपने कदमों से 1 2 3 4 5 6 7 10 कदमों की दूरी नापी और कहा इतनी दूरी काफ़ी है। देखो जैसे ये नाप रही ना यहाँ पे ऐसे, ये फिर आगे फिर पैर, फिर एक पैर, दूसरा पैर लाना है, फिर पहले वाला पैर, फिर दूसरे वाला पैर। फिर उसने अपनी अम्मी से कहा अब आप अपने कदमों से नाप कर मुझे बताइए कि कितनी दूर खड़ी होंगी। अम्मी ने जब कदमों से नापा तो केवल 8 कदम की दूरी आई। देखो जब नजमा ने नापा तो कितनी दूरी आई थी बेटा, 10 कदमों की दूरी आई थी, लेकिन जब मम्मी ने नापा तो कितने की आई, 8 कदमों की दूरी। इस पर नजमा बोली आपके पाँव मेरे पाँव से बड़ा जो है। अब अम्मी राशन लाने के लिए बिल्कुल तैयार थी। उन्होंने अपने मास्क लगाया, मुंह पर मास्क लगाया और बाजार के लिए निकल पड़ी। आगे देखते क्या दिया गया है। पिछले सप्ताह हम सब ने हाथ से बालिश कुछ चीज़ें नापी थी। हमने पिछला वीक जो एक्सरसाइज की थी, ये सॉरी आपने पढ़ा होगा worksheet में, जिसमें कहाँ से था, हम हाथ से बालिश से हम चीज़ें नाप रहे थे। इस बार आपको अपने कदमों से नापना है। इस बार क्या करना है, आपको अपने पैरों से, जैसे ये नाप रही है ना, वैसे पिछली बार हमने क्या किया था, हमने हाथ ऐसे लगा के नापे थे, उसे क्या कहा था, बालिश। अब किससे नापना है, कदमों से। नीचे दिए गए चित्र को देखिए, कदम से नाप लेने पर एक पैर को आगे और दूसरे पैर के पैर लगाकर उसके साथ पीछे लगाना है। जैसे कि देखो इसमें खड़ी है, एक पैर लगाया फिर दूसरा, फिर पहले वाला पैर आगे लाए, फिर ठीक है। ऐसे मन में सोचिए कि आप सीधी रेखा में चल रहे हैं, बस कदम से कदम मिलाते जाइए और अपने कदम गिनते जाइए। आपको भी ये करना है बेटा, 1 2 3 4 ऐसे कदम से कदम गिनते जाना है। तो आइए शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन आंसर क्या है बेटा। देखो कदम नाप के अंतर्गत आप बारी बारी अपने और अपने मम्मी पापा के कदमों के द्वारा पता लगाइए कि आपके कमरे, रसोई, आंगन या बरामदा या बालकोनी का नाप क्या है। ये हमने पिछली बार किया था जब हमने बालिश देखी थी, हाथ से किया था। आज हम किससे करेंगे बेटा? पैर से करेंगे कि पैर से नापने पर कितना आता है। तो आइए करते हैं, इसका आंसर कैसे होगा बेटा, देखते हैं। तो देखिए बेटा इसका आंसर कैसे करेंगे हम, यहाँ पे ऐसे कॉलम्स ले लीजिएगा बेटा आप भी, ठीक है। तो अब देखिए हम करने की कोशिश करते हैं। तो पहले आप लिखेंगे वस्तु का नाम, यहाँ पे लिख दीजिए वस्तु का नाप, या जिस चीज़ या नाप लिख दीजिए कि जिस चीज़ का आपने लेना है, ठीक है। यहाँ पे मम्मी के पैर, पापा के पैर और मेरे पैर का नाप, ठीक है। अब देखिए जब कमरा लिया, कमरा में मम्मी के कितने कदम आए? पंद्रह कदम। पापा के कितने कदम आए? तेरह कदम। और आपके कितने कदम आए? अट्ठारह। आपका पैर छोटा है ना इसीलिए। रसोई, मम्मी का कितना कदम आया? नौ। पापा के कितने कदम आए? आठ। और आपके कितने कदम आए? बारह कदम। हम नंबर तीन पे लेते हैं बरामदा। बरामदा में पापा के कितने कदम आए? सॉरी मम्मी के कितने कदम आए? अट्ठारह। पापा के कितने कदम आए? सोलह। और आपके कितने कदम आए? बीस कदम। देखो बरामदा कितना बड़ा है ना। उसके बाद नंबर चार पे आता है बालकनी। बालकनी में आप पापा मम्मी के कितने कदम आए? दस कदम। पापा के कितने कदम आए? नौ कदम। और आपके कितने कदम आए? मेरे पैर का नाप कितना आया? ग्यारह। बेटा मैंने ये आपको आइडिया दे दिया है, आप एक्चुअल में चेक करना कि किसका कितने कदम पैर का निशान कितना आता है, ठीक है, दूरी कितने कदम आती है। तो मैंने दे दिया कि मम्मी का, पापा का सबसे ज़्यादा होगा, उसके बाद मम्मी का होगा, और आपके पैर का नाप सबसे कम होगा क्योंकि आपके पैर छोटे हैं, ठीक है। आइए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि क्या दिया गया है। देखिए क्या है क्वेश्चन। कदम या हाथ से नाप लेते समय आपके और आपके माता-पिता के नाप अलग-अलग आते हैं, यदि हाँ तो ऐसा क्यों होता है? अपने शब्दों में लिखिए। हमने ऐसा ही क्वेश्चन पिछली बार भी किया था कि अलग-अलग क्यों आता है बेटा, क्योंकि आपके हाथ पैर मम्मी के हाथ पैर से, पापा के हाथ पैर से बहुत छोटे हैं, इसीलिए नाप में अंतर आता है। तो आइए करते हैं बेटा इसका आंसर। देखिए क्या होगा। कदम से नाप लेते समय मेरे और मम्मी पापा के नाप में अंतर आया क्योंकि मम्मी पापा के पैर मेरे पैर से बड़े हैं। मम्मी पापा के पैर बड़े हैं ना आपसे, इसीलिए जब हमने नाप लिया तो नाप में अंतर आया। तो ये कौन से क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बेटा? सेकंड क्वेश्चन का। तो आइए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बेटा। देखिए क्या कहता है नेक्स्ट क्वेश्चन। हाथ और पैरों के अलावा हम किन चीज़ों से दूरी नाप सकते हैं? और कौन सी चीज़ होगी बेटा जिससे हम दूरी नाप सकते हैं? देखो रस्सी हो सकती है, फीता हो सकता है, कोई एक लकड़ी ले ली उससे हम नाप सकते हैं, या अगर घर बना रहे हैं तो हम ईंटों से नाप सकते हैं कि एक कमरे में कितनी ईंट लगेंगी, है ना। तो आइए लिखते हैं इसका आंसर।
देखिए क्या होगा बेटा, हाथ पैर के अलावा हम रस्सी से, फीते से, लकड़ी से और ईंट से दूरी नाप सकते हैं। अगर आपको घर के लिए अगर नापना है तो आप ईंट से नाप सकते हैं, लेकिन अगर ज़्यादा के लिए नापना है तो आप ईंट से नापना आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। तो किससे नाप सकते हैं? रस्सी से, फीते से, लकड़ी से या ईंट से दूरी नाप सकते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, लास्ट क्वेश्चन है बेटा। इसको करने से पहले प्लीज़ मेरा वीडियो सब्सक्राइब कर दीजिए। आइए देखते हैं मेरे चैनल को बेटा, आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। अपने माता पिता से पूछकर पता लगाइए कि आजकल बाज़ारों में कोई बदलाव है या नहीं, यदि है तो कैसा बदलाव है। देखो आजकल क्योंकि कोरोना चल रहा है तो क्या कुछ बदलाव आया मार्केट में? बिल्कुल आया। देखो भीड़ कम हो गई है, लोग एक दूसरे से दूरी बनाकर रख रहे हैं और इसके अलावा मास्क भी पहन रहे हैं। तो ऐसा बदलाव पहले नहीं था, पहले बहुत भीड़ हुआ करती थी, लोग एक दूसरे से दूरी नहीं बनाते थे। तो आइए करते हैं इसका आंसर। तो देखिए क्या होगा बेटा आंसर, आजकल बाज़ारों में पहले के मुकाबले बहुत अंतर है। कोरोना के कारण बाज़ार में भीड़ बहुत कम है, लोग कम निकल रहे हैं ना, घर से बाहर निकलना नहीं है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो तभी क्या करना है, घर से बाहर निकलना है, ठीक है। बाज़ारों में भीड़ बहुत कम है और लोग भी एक दूसरे से दूरी बनाकर रखते हैं। अच्छी बात है बेटा दूरी बनाना, लोग क्या करते हैं, एक दूसरे से दूरी बनाकर रखते हैं। पहले लोग ऐसा नहीं करते थे, पहले तो सट सट के खड़े हो जाते थे, लेकिन अब क्या कर रहे हैं, दूरी बनाकर रख रहे हैं। पहले बाज़ारों में भी भीड़ हुआ करती थी, पहले क्या होती थी, बाज़ारों में भी भीड़ हुआ करती थी और आजकल बाज़ारों में सभी लोग मास्क भी लगाकर घूमते हैं। सभी लोगों को मास्क लगाना ज़रूरी है, आप लोगों को पता है कोरोना के कारण ना, तो आजकल बाज़ारों में सभी लोग मास्क लगाकर भी घूमते हैं। तो बेटा हमारे चारों क्वेश्चंस हो गए हैं, worksheet कंप्लीट हो गई है। worksheet कंप्लीट करके अपने टीचर टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you students.